Dear student, you are watching tuition ICSE Online. This is Prem. ICSE class ninth tenth के अलावा आईएससी क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ONLINE TEACHING को एमएचआरडी ministry के प्रपोज्ड गाइडलाइंस के रिस्पेक्ट में पूरी तरह से बदल देने की बात लागू कर दी गई है और नेक्स्ट मंडे से आपको आपके ONLINE TEACHING में यह बात देखने को मिलेगी। जो गाइडलाइन जारी किए गए हैं और इस पर CISCE की सहमति बताई गई है, इसके अनुसार ONLINE TEACHING के पूरे मीडियम प्रैक्टिकल होंगे, मतलब स्टूडेंट को पढ़ाने के साथ साथ थ्योरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंस इस बात पर दिया जाएगा कि उन्हें बातों और कंसेप्ट को समझाया जाए, चाहे साइंस की बात हो, इंग्लिश की बात हो या फिर और सारे सब्जेक्ट। खास करके मैथ में इन्फोग्राफिक्स और विजुअल को भी यूज करने की बात कही गई है। एक गाइडलाइंस बताते हैं कि स्टैंडर्ड वन से लेकर स्टैंडर्ड एट तक के क्लास का online session थर्टी मिनट्स या उससे कम होंगे। वहीं नाइन्थ टेंथ से लेकर इलेवेंथ ट्वेल्थ के online session 45 मिनट्स के दो कंटिन्यूअस या 30 से 45 मिनट्स के चार कंटिन्यूअस ड्यूरेशन होंगे, जिस दौरान जब स्टूडेंट को पढ़ाया जा रहा होगा कोई भी सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट मैटर पर यह ध्यान में रखा जाएगा कि स्टूडेंट कितना ग्रेस्प करता है। ऑनलाइन टेस्ट या ऑनलाइन किसी तरह के एग्जामिनेशन से पहले स्टूडेंट को इस बात के लिए कन्विंस करना होगा कि वह सब्जेक्ट मैटर को समझ रहा हो। यहाँ पर सिलेबस के पीछे भागने की बात नहीं कही गई है। जैसा कि एमएचआरडी ministry के रिकमेंडेशन को CISCE Council ने फॉलो करने की बात की है, उसके अनुसार पेरेंट्स के साथ साथ सभी स्कूलों और उनके online classes कंडक्ट करने वाले टीचरों को यह बताया गया है कि डिजिटल मीडियम से पढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि स्टूडेंट ने आपके द्वारा पढ़ाए गए मैटर को समझा है कि नहीं समझा है। इसलिए इंटरैक्टिव क्लासेस ज़्यादा रखने होंगे, न कि केवल सब्जेक्टिव या वन साइडेड क्लासेस। अभी तक यह देखने को मिला और जनरल जो कंप्लेन थे कि केवल टीचर पढ़ा रहे हैं, स्टूडेंट स्क्रीन के उस साइड बैठ के देख रहे हैं, यह एक्सेप्टेबल नहीं है। गाइडलाइन साफ साफ कहता है कि आपको पढ़ाते समय easy language, readable facts, slide के साथ साथ फिगर्स और डॉक्यूमेंट को भी प्रेजेंट करना होगा। यदि ऑनलाइन स्लाइड के माध्यम से कोई टीचर पढ़ा रहा है तो बहुत अच्छा माना जाएगा।
यदि कोई टॉपिक है उसको सब टॉपिक में डिवाइड करके पढ़ाया जा रहा है, खास करके सोशल स्टडीज और साइंस में, तो एक स्लाइड में फाइव बुलेट्स यानी फाइव पॉइंट्स ही मैक्सिमम होने चाहिए। इससे ज़्यादा आप करते हैं तो इसे ऑनलाइन क्लास और ONLINE TEACHING का उल्लंघन माना जाएगा। इसके लिए स्कूल के साथ साथ टीचर को पनिश किए जाने की बात कही गई है। कहा गया है कि मैक्सिमम यूज ऑफ इन्फोग्राफिक्स, मतलब आप एक ग्राफिक स्टेटस में पिक्चर लेके उसके सभी डिटेल को समझाने की बात करेंगे। इसी के साथ विजुअल ग्राफ की मदद लेंगे, चार्ट की मदद ले सकते हैं, लेकिन टेबल के साथ पढ़ाना अनअवॉइडेबल है। टेबल के साथ पढ़ाना स्टूडेंट के लिए एक्सेप्टेबल नहीं है, इसे अवॉइड कर दिया जाए। Covid-19 के इस सिचुएशन में कहा गया है कि इंडिया भर से 240 मिलियन स्टूडेंट, जिसमें ICSE class tenth, ISC class twelfth तक बच्चों की बात कही गई है, उन्हें पढ़ाने के लिए जितने भी प्रैक्टिकल और रिलैक्स वेज होंगे उसे अडॉप्ट करना चाहिए। वैसे बच्चे जिन एरिया में इंटरनेट एक्सेस के प्रॉब्लम होंगे, ऐसे बच्चों के लिए टीवी के माध्यम से पढ़ाए जाने की बात को CISCE Council ने दोहराते हुए एबीपी आनंदम और न्यूज़ 24 के साथ भी कॉन्ट्रैक्ट करके ONLINE TEACHING को कंडक्ट करने की बात दोहराई है और इस विषय को इम्प्लीमेंट किया गया है। बताया जाता है कि ऑनलाइन क्लास या टेस्ट के कंडक्शन से पहले आपको यानी किसी भी टीचर को आठ स्टेप में ONLINE TEACHING को बांट के उसे पढ़ाना होगा और इस बात की जानकारी स्कूलों को भी देनी होगी। तो ये एट स्टेप्स हैं: plan, review, arrange, guide, talk, assign, track and appreciate. इसके लिए स्टेप बाय स्टेप मेथड से एग्जाम्पल के द्वारा math, science, physics, chemistry, bio के अलावे सोशल स्टडीज के सभी सब्जेक्ट, खास करके वे सब्जेक्ट जैसे कि कंप्यूटर और इकोनॉमिक्स में बताने की बात कही गई है। यहाँ पर बताया यह गया है कि जितने भी ऑनलाइन रिसोर्सेज हैं उनको ऑफलाइन मोड में स्टूडेंट को इनकरेज करने, यानी कि स्टूडेंट को इस तरह से इनकरेज करना होगा कि balance between online and offline activities हो, level wise modalities of intervention होना चाहिए ताकि स्टूडेंट जो ऑनलाइन पढ़े उस पर वर्क करके ऑफलाइन अपने प्रिपरेशन को करें। सभी जगह स्टूडेंट को कॉपी और बुक्स वगैरह सब कुछ अरेंज करने की बात कही गई है, इसलिए ऐसी कोई दिक्कत नहीं होनी है।
स्टूडेंट को इस बात के लिए भी अवेयर करने के लिए कहा गया है कि फिजिकल और मेंटल हेल्थ के साथ साथ उनके वेल बीइंग्स होने चाहिए। Digital education, cyber crime, cyber safety और इथिकल प्रैक्टिस की भी बात बताई जानी चाहिए। इसके साथ स्कूलों और सभी टीचरों को कहा गया है कि जब आप बच्चों को पढ़ा रहे हो तो उन्हें किसी भी स्क्रीन, मतलब मोबाइल स्क्रीन या फिर पीसी स्क्रीन से अ पर्टिकुलर डिस्टेंस रख के पढ़ने की बात कही गई है। और साफ-साफ कहा गया है कि these guidelines for school heads and teacher describe the need of assessment, planning and steps to implement digital education while ensuring cyber safety and privacy measures. मतलब ONLINE TEACHING के दौरान टीचर और स्टूडेंट के बीच में जितने भी पर्सनल डेटा, मसलन मोबाइल और अन्य सारे कन्वर्सेशन होते हैं, इसके सेफ्टी के ध्यान रखने होंगे। अदरवाइज ये ONLINE TEACHING को असफल माना जाएगा और ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया संबंधित स्कूलों को पनिश कर सकती है। और इस विषय पर CISCE Council ने सभी स्कूलों को संबंधित रिकमेंडेशंस दे दिया है। Emphasis is on the balance between online and offline activities. जो कुछ वो स्क्रीन पर पढ़ रहे हो उसको ऑफलाइन होमवर्क असाइनमेंट के रूप में कंप्लीट करें, इस बात की सख्त हिदायत सभी स्कूलों और टीचरों को दे दी गई है। और याद रखने वाली बात है कि ये टीचिंग के आधार पर स्टूडेंट के अटेंडेंस को भी काउंट किया जाएगा और आगे चल के जब ऑफलाइन मीडियम में स्कूल खुलेंगे तो इन अटेंडेंस को शामिल किया जाएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा डिटेल आपको दे दिया गया है। तो make the black thumb blue and subscribe the channel if.